हेलो मेरे एग्जाम वॉरियर्स, तो हम अपने एग्जाम मार्च मिशन की ओर निकल चुके हैं ना। तो इसी मार्च मिशन में मैं आपकी friend Deepa Verma Abhipsa Education For Excellence के इस ई लर्निंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करती हूँ। बच्चों, हम अपने एक मार्च मिशन में पूरे निकल चुके हैं और तैयारी बहुत अच्छे से चल रही है ना। तो इसी तैयारी में हम क्या अपने एसएसटी के चैप्टर्स बहुत एकदम अब आखिरी दौर पर आ गए हैं ना। कुछ ही एक दो इकाई बचे जो पूरा खत्म अभी बस होने वाले हैं, ठीक है। मतलब हमने राजा को भी हरा दिया, मंत्री को भी हरा दिया और इवन सिपाहियों को भी हरा दिया। मतलब अब फतेह हासिल करने ही वाले हैं, बस कुछ ही दिन और है ना। सत्रह मार्च का झंडा हमारे नाम होने वाला है। एक एक को कूट कूट कर मारना है ना, एक एक नंबर के लिए जड़ लड़ना है, ठीक है। तो उसी के लिए आज क्या आ गए हम अपने उद्योग स्थापित करने आ गए, खनिज लेने आ गए, है ना। तो हम क्या आ गए अपने इकाई पांच के, हमने क्या है खनिज संसाधन पे आ गए, है ना। हमने सरकारी बजट और कर निर्धारण कर लिया है। इस चैप्टर से एक दो चार मार्क्स से क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। तो इस इकाई से एक दो चार मार्क्स से क्वेश्चन आएंगे, तो दो नंबर के दो क्वेश्चन आएगा, चार नंबर का एक प्रश्न, ठीक है। तो ये जो चार नंबर का एक प्रश्न संभावित यहाँ से आएगा और जो दो मार्क्स से क्वेश्चन है एक यहाँ से और एक यहाँ से आएंगे, ठीक। तो आज हम खनिज संसाधन और औद्योगिकरण को देखेंगे, ठीक। यहाँ पे दो मार्क्स से क्वेश्चन का एक हम बनाएंगे और अगले वीडियो में क्या देखेंगे, जो बड़े क्वेश्चन हो सकते हैं उसको देखेंगे, ठीक है। ये संभावना हो सकता है कि हो सकता है आप पलट दे, चार मार्क्स का यहाँ से पूछ ले। तैयारी सबकी करनी है क्योंकि हमको क्या है एक एक राजा मंत्री को हराते चलना, ठीक। चलो चैप्टर पे आ जाते हैं। चैप्टर क्या है हमारा, अध्याय चार, खनिज संसाधन और औद्योगिकरण, ठीक। चलो अगर इसको देखें भाई, इस चैप्टर में पूरा क्या क्या पढ़ना था। खनिज, खनिज किसके हैं भाई, हमारे किसके, ये तो प्रकृति की है, है ना। खनिज नीति कैसे आई थी, खनिजों का वितरण क्या है, अलग अलग खनिज कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, औद्योगिकरण, उद्योगों को प्रभावित करने वाले कारक, औद्योगिक नीति क्या, उदारीकरण, निजीवाद, वैश्वीकरण, ये आया। भारत के वृहद औद्योगिक क्षेत्र जिसमें आपको आठ उद्योग, आठ क्षेत्र आपने पढ़ा होगा, औद्योगिकरण के प्रभाव। तो जो प्रश्न है वो मेनली कहाँ से आएंगे, खनिज से आएंगे, ठीक। खनिजों के वितरण से नहीं पूछेंगे, औद्योगिकरण से आ सकता है बड़े क्वेश्चन, औद्योगिक प्रदेश, औद्योगिक नीति, औद्योगिकरण के प्रभाव, ठीक। छोटे छोटे क्वेश्चंस होंगे वो क्या है, इन कहीं से भी बन सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको एक वीडियो में इसके छोटे क्वेश्चन बताते चलूंगी और एक वीडियो में क्या है बड़े क्वेश्चन बताते चलूंगी, ठीक है। चलो अपन सीधा क्वेश्चन पे आ जाते हैं। खनिज की परिभाषा लिखिए, सिंपल सा खनिज की परिभाषा बता दो भाई, क्या होता है खनिज, क्या है जो हमें डायरेक्ट प्रकृति से मिलती है। तो वो क्या हर चीज खनिज है? नहीं, जिसको खोद के निकालते हैं हम, ड्रिलिंग से निकालते हैं, हाँ। लेकिन और खनिज में क्या है, बहुत सारे क्या है अशुद्धियां मिलती हैं, तो उसे क्या शुद्ध रूप में हम निकालते हैं, ठीक। तो खनिज क्या है भाई, परिभाषा समझो। प्रायः वे सभी चीजें जो प्राकृतिक हो और हमें खनन, खुदाई, ड्रिल, तालाब आदि के तल से खोदना, पत्थर काटना द्वारा प्राप्त हो, उसे हम क्या कहते हैं, खनिज। सिंपल सी बात है, जो प्रकृति से मिले, जिसे हम खोद कर, गड्ढा कर कर कैसे भी निकाले, नदियों के तट से निकाले, वो सब क्या होंगे? खनिज। जैसे रेत हम नदियों से किनारे से निकालते हैं, वो भी क्या है हमारे लिए खनिज, ठीक। इसमें पत्थर, विशेष प्रकार की मिट्टियां, रेत, कोयला, धातु, अयस्क, अन्य अयस्क, हीरा जैसे कीमती पत्थर, प्राकृतिक गैसें शामिल है। तो ये सब क्या है? खनिज। ये क्या है आपके दो मार्क्स में आएगा, तो आपको इतना पूरा आंसर लिखना होगा, ठीक। और अगर आपको लगता है कि लाइन है और कुछ अच्छी जानकारी और देनी है तो क्या लिख सकते हो भाई? विश्व में तीन हजार से अधिक खनिज पाए जाते हैं, ये सभी हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है। भारत में खान एवं खनिज विकास अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ के अनुसार खनिजों को चार वर्गों में रखा गया है। परमाणु खनिज का अगर पूछ दिया जाए एमसीक्यूज में, है ना, या आपको क्या है खाली स्थान सही मिलाओ जोड़ जाए, तो परमाणु खनिज जहां पे भी आएगा तो आपको क्या देखना है? यूरेनियम और थोरियम। ऊर्जा खनिज की बात की जाए जिससे क्या ऊर्जा प्रोडक्शन करते हैं, तो क्या होगा? कोयला, खनिज तेल, प्राकृतिक गैसेस, ठीक। धात्विक खनिज जिसमें धातु की मात्रा होती है, लौह अयस्क, बॉक्साइट, क्रोमाइट, मैंगनीज, तांबा, सोना, चांदी, ठीक। गौण खनिज या अधात्विक खनिज जैसे भवन निर्माण में काम आने खनिज, ग्रेनाइट, हीरा, संगमरमर, ठीक। पत्थर, कंकड़, बालू, ये पूरे आपके एमसीक्यूज के क्वेश्चन है, ठीक है। वन लाइनर क्वेश्चन हो सकते हैं, सही मिलाओ, सही जोड़ी मिलाओ या खाली स्थान, ये यहीं से आएंगे। परमाणु खनिज बोला जाएगा तो क्या देखना है आपको? यूरेनियम और थोरियम। ऊर्जा खनिज बोला जाएगा तो कोयला हो गया, खनिज तेल हो गया, प्राकृतिक गैस, ये सब देखना है, ठीक। गौण खनिज देखना है तो आपको भवन निर्माण वाली, धात्विक खनिज देखना है तो आपको लौह अयस्क, बॉक्साइट, क्रोमाइट, ये सब चीजें क्या है याद करती चलनी चलेगी, ठीक है। ज्यादा नहीं है, अपने आप एक बार पढ़ोगे, इतना भी ध्यान में दोगे आपके पूरे एमसीक्यूज बन जाएंगे, ठीक। खनिज की परिभाषा हो गई, क्या है जो प्रकृति से हमें मिलती है, खनन के द्वारा, खुदाई के द्वारा, गड्ढे के द्वारा, ये सब क्या है हमारे खनिज है, ठीक। उसके बाद आपको ये सब उदाहरण बता देना है, और अगर कुछ और याद आ गया तो इतनी चीजों को और बता दो। परमाणु खनिज में इसको रखते हैं, धात्विक खनिज में इसको रखते हैं, अधात्विक खनिज में इसको रखते हैं, बस हो गया आपका दो मार्क्स, पूरे मार्क्स आपके हाथ में, ठीक। चलो आगे चलते हैं। दो धात्विक खनिजों के नाम बताइए। अब आपको क्वेश्चन दे दिया जाए दो धात्विक खनिजों के नाम, तो आप केवल दो ठोक नाम लिख के नहीं आओगे, धात्विक खनिज क्या होता है इसको भी लिखोगे। जब ये चीज लिखोगे तब वो एक मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेगा। दो ठोक देख दिया, भैया दो नंबर चाहिए, दो नंबर, तो दो नंबर के लिए चार लाइन तो लिखो कि दो नाम बस लिख के आ जाओगे, नहीं, पूरा लिखना पड़ेगा, ठीक। तो देखो धात्विक खनिज क्या होते हैं, खनिज पदार्थ जिसमें धातु का अंश पाया जाता है उन्हें क्या है, धात्विक खनिज कहते हैं। धात्विक खनिज ताप एवं विद्युत के सुचालक होते हैं। खनिज खदानों से निकालने पर इनमें कई प्रकार की अशुद्धियां होती है। खनिज को पिघलाने पर धातु प्राप्त होती है, इसलिए इसे धात्विक खनिज कहा जाता है, ठीक। तो आपको धात्विक खनिज की परिभाषा लिखनी होगी, फिर दो एग्जाम्पल बता दो, लोहा और मैंगनीज, ठीक। तो धात्विक खनिज क्या आए तो पहले आपको क्या है उसकी परिभाषा दो लाइन में लिखनी है, उसके बाद दो से तीन खनिजों के बारे में बताना है, लोहा, मैंगनीज, तांबा, एल्यूमिनियम, इन सब के बारे में फिर एक एक, एक लाइन लिख दो, ठीक। चलो अगला प्रश्न देखते हैं। भारत में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला धात्विक खनिज क्या है? भाई लोहा है।
लेकिन क्या इतना ही लिख दोगे? नहीं, फिर क्या लिखना पड़ेगा आपको? धात्विक खनिज की परिभाषा और लौह लौह खनिज के बारे में लिखना होगा, लौह अयस्क के बारे में, ठीक। तो यह आपका अगला क्वेश्चन, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ई नीलामी का अर्थ क्या है, ठीक है। नीलामी क्या होती है भाई कि चीजों का ऑक्शन लगाया जाता है कि अगर कोई हजार रुपए है तो कोई दो हजार बोलेगा, तीन हजार। तो ई नीलामी का अर्थ है कि ऑनलाइन चीजों को नीलामी करना, तो वही क्या कहलाता है, ई नीलामी, ठीक है। ऑनलाइन के माध्यम से द्वारा बोली लगाने की प्रक्रिया और यह सर्वाधिक पारदर्शी प्रक्रिया मानी जाती है, ठीक है। क्या होता है अगर ऑफलाइन हो रहा है तो पहले सेटिंग कर लेते हैं, लेकिन ऑनलाइन में क्या है, पता रहता है भैया कि ये ओपन होगा और सभी को इक्वली राइट्स मिलेंगे, ठीक है। तो ई नीलामी क्या है, ऑनलाइन के माध्यम से चीजों को नीलाम नीलामी करना, ऑक्शन करना ही क्या कहलाता है, ई नीलामी कहलाता है, ठीक। चलो अगला प्रश्न देखते हैं, ई कॉमर्स किसे कहते हैं। ई कॉमर्स मतलब हम लोग जो भी सोशल मीडिया में हम क्या करते हैं, हम लोग खरीदारी करते हैं, वही सब क्या हुआ, ई कॉमर्स हुआ, ठीक है। आप अपने मोबाइल या कंप्यूटर के माध्यम से ऑर्डर करें, अपने एटीएम से भुगतान पेमेंट करें या अपना सामान आने के बाद पेमेंट कीजिएगा, कुछ ही दिनों में आपका सामान आपके हाथ में होगा। यही क्या है, ई कॉमर्स। मतलब अमेजॉन, फ्लिपकार्ट ये सब देखते हो ना, ये सब क्या है, यही तो हमारा ई कॉमर्स है। मतलब क्या है, जो वाणिज्यिक गतिविधियां क्या हो रही है अब ऑनलाइन हो रही है। तो आपको सिंपल शब्दों में लिखना है, वाणिज्यिक गतिविधियों का अब कंप्यूटरीकृत हो जाना ही क्या है, ई कॉमर्स है, जहां सभी प्रकार की लेन देन, खरीदारी और क्या भुगतान कंप्यूटर प्रणाली के द्वारा या मोबाइल पद्धति के द्वारा की जाती है, उसी हम क्या कहते हैं, ई कॉमर्स कहते हैं, ठीक। अगर यही लाइन लिख दोगे तो इसके क्या है, अच्छे मार्क्स आपको मिलेंगे, ठीक। चलो आगे चलते हैं। कोयला किस प्रकार का संसाधन है भाई, और या भारत में कोयला उत्पादन का विवरण दीजिए, ठीक है। तो आपको इसमें कोयले के बारे में बताना होगा, ठीक। ये दो ही मार्क्स से क्वेश्चन आएंगे, तो इसमें आपको कोयले की थोड़ी चीजें जानकारी देनी है, या कुछ समझ नहीं आया तो कोयला का वितरण कहाँ कहाँ पे है वो चीज को बता दो, ठीक। तो कोयला कैसा है भाई, समाप्य संसाधन है। मतलब क्या है, कोयला क्या है, कुछ सालों में खत्म होने वाला संसाधन है, ठीक है। ये नवीनीकृत नहीं है, ये अनवीनीकृत है। क्या है, एक बार खत्म हो गया तो उसको दोबारा क्या है हम लोग बना नहीं सकते, क्योंकि कोयला को बनने में क्या है, हजारों करोड़ों साल लगते हैं, ठीक। आप ये लिखेंगे। उसके बाद लिखेंगे कोयला एक ऊर्जा का स्वरूप है, कोयले से क्या है, ताप विद्युत घरों में बिजली उत्पादन किया जाता है। आप कोयले के बारे में क्या है, दो से तीन लाइनें लिखेंगे, ठीक। उसके बाद आपका बड़ा क्वेश्चन आ गया, या कोयले उत्पादन या कोयले का वितरण पूछा तो आप क्या बताएंगे, भारत में कोयले क्षेत्र निम्नलिखित चार नदी घाटियों में मिलता है, ठीक। पहला क्या है, दामोदर घाटी, ये क्या है, झारखंड और पश्चिम बंगाल के कोयला क्षेत्र हैं। दूसरा सोन घाटी, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश के कोयला क्षेत्र। महानदी घाटी, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के कोयला क्षेत्र। गोदावरी घाटी, दक्षिण पश्चिम मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश। तो आपको इतना लिखना है अगर कोयला का वितरण उत्पादन पूछा जाता है तो ये चीजें आपको लिख के आनी है, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं। ऊर्जा से क्या तात्पर्य है? ऊर्जा से तात्पर्य बोले तो क्या है भाई, जैसे कुछ भी चीजें हमको ऊर्जा चाहिए, मैं पढ़ा रही हूँ तो मुझे भी एनर्जी चाहिए, आप पढ़ रहे हो तो आपको भी एनर्जी चाहिए। सेम चीजें जब हम फैक्ट्री चलाते हैं तो उनको भी क्या है, कुछ ना कुछ हमें एनर्जी देनी पड़ती है काम करने के लिए, तो वही ऊर्जा जिससे क्या है वो काम करने के लिए आगे बढ़े, तो क्या है वो ऊर्जा है। तो वही उद्योगों में ऊर्जा क्या होगी भाई, किसी भी उद्योग में मशीनों को चलाने के लिए विद्युत शक्ति की आवश्यकता होती है। शक्ति ताप बिजली कोयले के रूप में, जल विद्युत के रूप में, पवन बिजली के रूप में, परमाणु ऊर्जा आदि के रूप में होती है। इसी को क्या कहते हैं हम? ऊर्जा। तो किसी भी कार्य को करने के लिए जो शक्ति की आवश्यकता होती है वही क्या होती है? ऊर्जा। आपको ये लाइन लिखनी होगी, किसी भी कार्य को करने के लिए जो हमें शक्ति की आवश्यकता होती है वही ऊर्जा। इसी प्रकार उद्योगों को चलाने के लिए जो शक्ति यूज की जाती है, जैसे कोयला, ताप विद्युत, पन बिजली उद्योग, ये सब चीजें जो होती हैं, जल विद्युत, पवन बिजली, इन्हीं सबको क्या कहते हैं हम? उद्योगों में ऊर्जा या शक्ति का स्वरूप कहते हैं। ये आपको इतना आंसर लिखना होगा, ठीक। पर्यावरण दृष्टिकोण से ऊर्जा को वैकल्पिक स्रोत भी तलाशे जाने लगे हैं, और जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, बिजली, ये सब के क्या है, हमें क्या है, आपको वैकल्पिक ऊर्जा के बारे में बता देना है। अगर क्वेश्चन आता है तो आपको क्या दो से तीन लाइनें में इतनी चीजें लिख के देखो बच्चों, अगर आप वही पुराना घिसा पिटा आंसर लिखोगे ना, नंबर नहीं मिलने वाले। अपने आंसर में अच्छी चीजें लाने की कोशिश करो, अच्छे वर्ड्स लाओ, ठीक है। जब अच्छे वर्ड्स लाओगे ना और उसको हाईलाइट करो, तब क्या है, मार्क्स मिलेंगे। आप अपनी बुक का आंसर देखो, है ना, गाइड वगैरह की चीजें बाद में देखो, पहले क्या है खुद आंसर, खुद आंसर बनाया रहेगा तो हमेशा याद रहेगा। जैसे मैंने आंसर बता दिया ना भैया, क्या है, हमें कार्य करने के लिए शक्ति की आवश्यकता होती, वही क्या है, ऊर्जा का स्वरूप होता है। उसी प्रकार उद्योगों में मशीनों को चलाने के लिए, कार्य कार्यविधियों के लिए शक्ति की आवश्यकता होती है, जो उनको ऊर्जा के फॉर्म में मिलती है। और यह ऊर्जा किस रूप में होती है, कोयला के से ताप विद्युत ऊर्जा हो गई है, पन बिजली ऊर्जा हो गई, सौर ऊर्जा, इन सभी रूप में क्या है, हम उद्योगों में ऊर्जा प्रदान करते हैं। बस ये लिख दो, क्यों नहीं मिलेगा अच्छे मार्क्स? अच्छे मार्क्स तो चाहिए ना हमको, और दूसरों से एक्स्ट्रा मार्क्स चाहिए तो बता दो भाई। आजकल वैकल्पिक ऊर्जा का सौर माध्यम, सौर ऊर्जा हो गया, पवन ऊर्जा, ये सब ऊर्जा है जिससे क्या है, हम पर्यावरण प्रदूषण को रोक, पर्यावरण प्रदूषण होने से रोक सकते हैं। बस एक्स्ट्रा मार्क्स भी मिल गए, मेरे बच्चे मेरिट में आ गए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं भाई। एक क्वेश्चन है, पन बिजली और ताप बिजली में क्या है? पन बिजली मतलब भाई भाई पानी से ऊर्जा निकालना, और ताप बिजली मतलब भाई कोयले से उत्पन्न करना, ठीक है। तो जल विद्युत में एक बड़े जगह पर डैम बनाकर बारिश के पानी को संग्रहण किया जाता है। संग्रहित पानी को ऊंचाई से टरबाइन पर गिराया जाता है, जिसके कारण टरबाइन घूमता है और बिजली का उत्पादन होता है। इसे ही क्या पन बिजली कहते हैं। ताप विद्युत में कोयला जलाकर पानी को भाप में बदला जाता है। सिंपल सा। गंगरेल डैम गए हो देखने? जाते हैं ना सब घूमने के लिए धमतरी गंगरेल डैम, क्या है वहां बिजली का उत्पादन होता है, पता है? इतना बड़ा बड़ा डैम क्यों बना के रखे भैया? पानी आएगा, स्टोर करेंगे, नीचे गिराएंगे, टरबाइन में जाएगा, टरबाइन घूमेगा, बिजली उत्पादन होगा। इसी से क्या बोलते हैं पन बिजली। ताप बिजली, और ये क्या हुआ ताप बिजली, जहां से हम कोयला को जला के उगाते हैं, ठीक। तो ये क्या होता है पन बिजली और ताप बिजली। पन बिजली मतलब पानी, ये क्या है नवीनीकृत संसाधन है। ताप बिजली मतलब कोयला, ये क्या है अनवीनीकृत संसाधन है। तो सबसे ज्यादा पर्यावरण प्रदूषण कौन कौन करेगा? पन बिजली। पर्यावरण प्रदूषण ज्यादा किससे होगा? ताप बिजली से। तो ये आंसर लिख दो ना भाई, इसी को तो चाहिए आपको। पन बिजली मतलब क्या हुआ भाई? पानी के द्वारा बिजली उत्पादन करना। ताप बिजली मतलब क्या है? कोयले से उत्पादन करना। पन बिजली कैसे होता है भाई? जब टरबाइन में हम पानी गिराते हैं तो पन ऊर्जा उत्पन्न होती है। ताप में कोयले को क्या है भट्टियों में जलाया जाता है तो विद्युत उत्पादन होता है, ठीक।
ये नवीनीकृत संसाधन है पन बिजली, और ये क्या है, ताप बिजली अनवीकृत संसाधनों से बनते हैं। पन बिजली से पर्यावरण प्रदूषण कम होता है, ताप बिजली से क्या पर्यावरण प्रदूषण ज्यादा होता है। बस हो गए, इतना ही तो आंसर लिखना हो, यही से तो दो से तीन नंबर आने वाले हैं, ठीक। तो बच्चों ये क्या था हमारा जो छोटे क्वेश्चन है दो मार्क्स के क्वेश्चन वो कराए। अब इसके अगले वीडियो में मैं क्या कराऊंगी, जो बड़े क्वेश्चन हो सकते हैं इस चैप्टर से चार मार्क्स के क्वेश्चन उसको कराऊंगी, ठीक है। तो अपने नोट्स प्रॉपरली बनाते रहिए और क्या है प्रॉपरली एक एक चीज को लिखते रहिए। जितने क्वेश्चन बता रही हूँ उसको सुन के भी आप अपने आंसर लिख लोगे, हंड्रेड परसेंट तैयारी अच्छी हो जाएगी, है ना। एटलास्ट आपको पढ़ना ही है, कुछ भी करो, कोई कितना भी आपको बताए इसको पढ़ उसको पढ़, नहीं, आपको बुक की चीजें पढ़नी है और क्वेश्चन को, हर क्वेश्चन को अपने वर्ड्स में अच्छे से लिखना है, ठीक है। चलो फिर अगले वीडियो में मिलते हैं। तो क्या है अपनी पढ़ाई आप कैसी कंटिन्यू करते रहिए। Best of luck.